तो चलिए अगली खबर की ओर रुख करते हैं, जहां ए I am I am के बिहार प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल इमाम ने किशनगंज लोकसभा सीट से अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया। तो वहीं जदयू के बिहार प्रदेश उपाध्यक्ष महमूद अशरफ, कांग्रेस के प्रदेश महासचिव सह पश्चिम बंगाल के प्रभारी मोहम्मद जावेद आजाद एवं तृणमूल कांग्रेस के जावेद अख्तर ने किशनगंज लोकसभा सीट के लिए नामांकन किया। नामांकन पत्र दाखिल करने के बाद ए I am I am के प्रत्याशी अख्तरुल इमाम, एन डी ए के प्रत्याशी महमूद अशरफ तथा महागठबंधन के प्रत्याशी मोहम्मद जावेद, तीनों प्रत्याशियों ने अलग अलग जगहों पर जनसभा को संबोधित किया। जनसभाओं में सबसे अधिक भीड़ ए I am I am के प्रत्याशी अख्तरुल इमाम की सभा में देखी गई।
सीमांचल की मिट्टी से मेरा रिश्ता है। आज़ादी के बहत्तर साल हो गए दिल्ली और पटना में बैठे हुए। लोगों ने हमारी हकमारी की, हमसे टैक्स लिया, हमारी नदियों पर पुल नहीं बन पाए, सड़कें नहीं बन पाई, रोज़गार के मौक़े नहीं बन पाए मिल पाए, हमारे किसानों के मसले हल नहीं हुए, हमारे बच्चों के लिए स्कूल नहीं बन पाए, हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी कायम नहीं हुई। हम दिल्ली से दूर हुए, पटना से दूर हुए, विकास से दूर हो गए। आज़ादी के वक्त हमारी हालत बिहार में सबसे अच्छी थी, लेकिन दिल्ली और पटना की सरकार ने हमें कंगाल बना दिया। पलायन हमारी मजबूरी बन गई है। इन्हीं तमाम तो नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ हम लड़ रहे हैं। हम सीमांचल को कश्ती मानते हैं। सीमांचल में कि इस कश्ती में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित, वंचित सब मुसाफिर की तरह बैठे हैं और हमारी कश्ती पिछले बहत्तर सालों में गरीबी, निरक्षरता, बेरोजगारी, सैलाब, बीमारी और महरूमी के काले समंदर में डगमगा रही है और आज तक विकास का किनारा इसे नहीं मिल पाया। हम अपनी कश्ती को विकास के किनारे तक ले जाना चाहते हैं और हमने संकल्प ये किया है कि हम किशनगंज में सब कुछ सह सकते हैं, लेकिन सांप्रदायिक शक्तियों को कभी कुव्वत नहीं दे सकते हैं। हम नफ़रत के फूल खिलने नहीं देंगे। हम गर्दन कटा सकते हैं। हमारे पूर्वजों ने अगर गर्दनें कटवा कर देश को आज़ाद किया है तो सांप्रदायिक शक्तियाँ जो देश को तोड़ने की कोशिश कर रही हैं, जो लोग संविधान को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो लोग अकलियतों और दलितों का गला मरोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे तमाम तर शक्तियों के खिलाफ इंसाफ हो और जहां इंसाफ होगा वहीं विकास होगा। हम इंसाफ के लिए संकल्प लेते हैं और सीमांचल की तरक्की के लिए ही मेरा संकल्प है और यही हमारी लड़ाई है। यही वजह है कि आज पूरे सीमांचल में युवाओं में, माताओं और बहनों में, प्रदेश में रहने वाले नए नौजवानों में एक नई ललक जगी है कि एम I am हक व इंसाफ की बात करनी आई है। हम हिंदू हों या मुस्लिम मुसलमान, सारे लोग भारत के संतान हैं, भारत के रहने वाले हैं। हम मिलजुल कर रहना चाहते हैं और किसान से ज़्यादा गंगा जमनी तहजीब पूरे देश में कहीं नहीं है। इसलिए हम यहाँ नफरत के फूल खिलने नहीं देंगे और अपनी लड़ाई लड़ेंगे यही काम करने के लिए।
ये भाई, हम लोग कांग्रेसी हैं, हम लोग हर वक्त जनसेवा में तैयार रहते हैं और चुनाव भी जनसेवा का एक पार्ट है और चुनाव है तो उसके लिए भी हम तैयार हैं, क्योंकि ये चुनाव आम चुनाव नहीं है। ये चुनाव हिंदुस्तान की तकदीर या तो बन सकती है या बिगड़ सकती है। जी जी। तो इसलिए ये चुनाव किसी नेता या किसी पार्टी का नहीं है, ये हर इंसान जो हिंदुस्तान से मोहब्बत करता है, जो हिंदुस्तानी है, उसका चुनाव है।
मुख्य चुनावी मुद्दा क्या रहेगा?
जी जी। मुख्य चुनावी मुद्दा यही रहेगा कि हिंदुस्तान का संविधान कैसे बचेगा, हिंदुस्तान की भाईचारगी कैसे बचेगी, जो यहाँ के किसान हैं उनकी ज़िंदगी कैसे खुशहाल होगी, यहाँ के जो नौजवान हैं वो कैसे रोज़गार उनको मुहैया हो सकेगा। ये सब कुछ पॉइंट्स है जो बहुत इम्पोर्टेंट है इंडिया के ग्रोथ के लिए, हमारे बच्चों के भविष्य के लिए और हमारे भविष्य के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। फिर।